तो बेस्ट लैप्टॉप इन 2021 तो बही अगर आप 2021 में बेस्ट लैप्टॉप लेना चाहते हो एंड अगर आपका बज़िट 40,000 है ये वीडियो मैं श्पेशली आपके लिए कर रहा हूं स्टार्ट करेंगे हम 35,000 से एंड 45,000 के बज़िट तक जाएंगे ठीक है अगर आपक अगर आपने ओफिस वर्क लेए चाहिए अगर आप स्टोडेंटों पढ़ते हो पढ़ाते हो कुछ भी आप करना जाते हो आप नॉर्मली इजली कर सकते हो प्लस भी अगर आपने 1080 पर वीडियो आइटिंग करने है उसके बाद भी अगर आपने नॉर्मल साइडिंग पर ग आपको 41,000 के बजट में MI Notebook 14 देखने को मिल जाते है इसका display quality बहुत ही है build quality बहुत अगरी मिल जाते है उसके साथ साथ भी अगर आप डाटा इंट्रीस करते हो जाए अगर आपका काम कोई ऐसा आपको keyboard पे जादा काम करना परता है आपके लिए यही best deal हो सकते है प्लस आप प्लस पॉइंट तो इस laptop के देखने को मिल जाता है लेकिन minus point भी आपको देखने को मिल जाता है जो कि आप RAM को upgrade नहीं कर सकते है अगर RAM को upgrade करने का option मिल जाता है तो यह 12 GB ही अगर आपको देखने को मिल जाता है तो इस laptop को मैं number 2 पर या number 1 पर ही रखता है because laptop पूरा loaded देखने को मिल जाता है अगर आखने पर गेमिंग हो आप करते हैं इसके ग्राफिक कार्ट में देखने को मिलेंगे आपको एंटल युदी ग्राफिक बिहовали आपको मील ज cabe masih 350 stable doubleанием तो फिरे वो उट को अपने निकल जाता में अपने कर hip option भी तो नहीं मिल रहा ना थीक है तो भी अगर आपने MI की और जाना है आप जा सकते हो मैं ऐसे नहीं कहा रहा है कि आप नहीं जा सकते हैं आपको एंटीकले डिस्पले है प्रसासर की बात करूं को आई फाल टैंटर जमरेशन के साथ देखने को मिलता है तो प्रसासर बहुत अगड़ा है ठीक है स्टूरेज की बातों को 8GB RAM मिल जाती है प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है SSD का बेनिफिट यह होता है अगर आप डाट प्लस आपको 65W fast charger देखने को मिल जाता है प्लस की बात करो आपको 41,000 के बज़र में MI Notebook देखने को मिल जाएगी तो यहार मेन स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया MI Notebook 14 के वैसे यार laptop पूरा loaded है लेकिन माइनस पांट थोड़ा सा आ जाता है और कोई भी रीजन नहीं देखने को मिलता है तो आपके लिए बहुत अगर आप जा सकते हो मैंने प्रवाइड किया आपको description box में देखने को मिल जाएगा आगे बात करते है नंबर फोग की बात करूं नंबर फोग पर यार मैंने रखिया HP 14 को तो यार बहुत बंदे मुझे मैं सही करते है कि मुझे HP का laptop चाहिए यह मुझे Dell का laptop चाहिए इस बटर देंज में एक रस्ट बना हुआ है लोगों का कि HP का laptop बहुत अगड़ा होता है तो वही मैं आपको बता दिना चाहता हूं कि यह चीजे नहीं होती ठीक है असूस बहुत ज़ब सही कर रहा है लिनौवो बहुत ज़ब सही कर रहा है और यह सही कर रहा है आपको आगे पता चल जाएगा ले कि 16 refresh rate के साथ देखने को मिलेगी आपको i3 देखने को मिल जाता है 10th generation के साथ प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी 8GB RAM भी मिल जागी जिसको आप 16GB तक expandable भी कर सकते है तो यार अगर आपने कोई heavy software यूज़ करना है office work के लिए चाहिए चाहिए या अगर आपने daily use के लिए इस laptop को लेना है तो भाई आप ले सकते हो easily normally आप काम कर सकता है आपको कोई बीशू नहीं आने वाली यार आपको i3 देखने को मिल जाता है 10th generation के साथ वो भी सच में बहुत ज़्यादा तक रहा ठीक है आप जा सकते हो HP 14 के और अभी बात कर लेते हैं थोड़ी से इसकी main specification तो य 3000 के बज़र में देखने को मिलता है तो भाई अगर आप extra pay कर सकते हो आपको HP का ही laptop चाहिए तो मैं आपको कहाना चाहता हूं कि आप i3 11th generation के और चल जाना बिकरस वो latest processor है उसके अप प्रतों कोई processor ही नहीं अभी आरा ठीक है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती है आप upgrade कर स 16GB तक प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाए आपको 256GB मिल जाएगी आपको 512GB मिल जाएगी लेकिन उसका price सोड़ा से increase हो जागा ठीक है ग्राफिक कार की बात करूं आपको integrated graphic card मिल जाता है अभी बात करते है integrated graphic card and dedicated graphic card में क्या देखने को मिलता है तो या जो dedicated graphic card होता है उसका storage अपना होता है 2GB हो गया 4GB हो गया 6GB हो गया 8GB हो ठीक है उसका लेना देना नहीं होता है RAM के सा ठीक है लेकिन जो integrated graphic card होता है वो अपना जो storage वो लेता है RAM से ठीक है अगर अब मतलब आपको काम कर रहे हो graphic card को को जरूरत बढ़ती है RAM की जा sorry storage की तो वो RAM से ही लेगा उसका क कोई अपना storage नहीं देखने को मिलता तो उसको कहते है integrated dedicated होते है जिसकी अपनी storage होती है like 2GB, 4GB, 8GB जितना भी मतलब होता है ठीक है operating system की बात करूं आपको Windows 10 देखने को मिल जाता है प्लस आपको MS Office देखने को मिल जाता है 2019 version battery की बात करूं आपको 7 hours का battery backup provide कर देता है price की बात या Dell का ही laptop चाहिए मैं आपको कहा साता हूं कि आप HP 4D के और जा सकते हो मैं आपको plus ये भी कहना चाहता हूं अगर आपने लेना है HP का laptop ही लेना है तो भई आपको recommend करना जाता हूं आप i3 11th generation के और चल जाना अगर आप extra थोड़ा सा पे कर सकते हैं ब्लैक कर बहुत ही लग अगर इस laptop की बात करूं सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इसका price बहुत ज्यादा से है आपको 37,000 के budget में Lenovo IdeaPad Slim 3i देखने को मल जाता है प्लस इसके साथ आपको Lenovo bag भी देखने को मल जाता है जो कि Lenovo laptop bag है जिसके price की मैं बात करूं को 2000 के budget range में वो bag देखने के साथ उसके बाद आपको 8GB RAM मिल जाएगी जिसको आप expandable कर जाकते हो 12GB तक प्लस आपको SSD देखने को मिल जाता है 2019 वर्जन तो यहर में स्पेस्फिकेशन में आपको बता दिया है Lenovo IdeaPad Slim 3i के यह स्पेस्फिकेशन के according बहुत ज्यादा तगड़ा है price के according बहुत ज्यादा स को मल जाएगा 2000 के बजड़े में वो बैग देखती को मलता है तो यार इस laptop का बजड़ जो है वो 35,000 हो जाता है अगर हम उस पर उस बैग को निकाल देते है ठीक है तो आप देख लेना अगर आप इसकी आउजाना जाते हो आप जा सकते हो अगे बात करते हैं नमबर टू की नमबर टू की बात करो नमबर टू पर यार मैंने रखिया असूस Zenbook Ultra 15 को अगर इस laptop की बात करूँ सबसे पहले आपको lightweight and stylish design देखने को मिल जाता है इसके color वगारा बहुत प्यारे हैं आपको बहुत पसंद आने वाला है प्लस असूस एक trusted brand है टॉप नेट में से आता है तो अगर आप इसको ले ले तो आपके लिए best deal हो सकता है because आपको i3 11th generation के साथ मिलता है जो की latest processor है इसके अपर कोई भी processor नहीं देखने को मिलता है प्लस आपको 8GB RAM मिल जाते है expandable आपको 16GB तक प्लस आपको fingerprint भी देखने को मिल जाता है प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी मैं आ हो ज्यादा सही लगता ठीक है प्लस आपको 4-5 hours का battery backup पर वाइड कर देता है अगर मैं इसकी weight की बात करूँ आपको 1 kg 800 gram में Asus Vibobic Ultra 15 देखने को मिल जाता है मैं आपको जो main specification है थोड़े से बता देता हूँ आपको deeply थोड़ा सा पतर कर जाएगा तो यह display की बातों को 15.16 Full HD plus display मिल जाती है जो की 16 refresh rate के साथ आती है पर processor की बात करूँ आपको i3 11th generation के साथ मिलता है storage की बातों को 8 GB RAM मिल जाती है अपको 16 GB तक कर सकते हो प्लस आपको 256 GB SSD देखने को मिल जाती है तो यार मैं आपको एक चीज रेक्मेंट और करना जाता हूँ अगर आपको 1 TV HDD देखने बी मत जाना ऐसे मत देखना है कि आपको 1 TV storage देखने हो मत है यार 1 TV में अगर आपको data अगरा ट्रांसफर करते हो ना बहुत पकने वाले हो यार वह बहुत गंदी चीज है मैं उसको रिकमेंटर नहीं करता अगर आपने लेनी है तो आपके लिए चाहिए अगर आपने 256 ले बीना वह भी बहुत जाता है अगर आपने data अगरा ट्रांसफर करना है जल्दी कर देता है इसका पैर्जन किया जाए HDD के साथ ग्राफिक कार्ण की बात करूं आपको इंटीग्रेटरी ग्राफिक कार्ण मिल जाता हूं प्रेणी जेस्टिंग की बात करूं आपको 5-6 आव लैक्टप की अभी ज्यादा समय खराब नहीं करते है आगे बात करते है नंबर वान की बात करने से पहले बई मैं आपको इतना कहा दना चाहता हूं अगर आपका ब्रेट 40,000 से अप पर नहीं जा सकता है लेकिन अगर आप 5000 एक्स्ट्रा पे कर सकते है तो आपके लिए बैस है असुस जैन बुक जो मैंने आपको बताई है वो आपके लिए बैस्त दील हो सकते है आप उसके और चल जाना लेकिन अगर आप 5000 एक्स्ट्रा पे कर सकते हो मैं आपको रिक्मेंट करना चाहता हूं आप चल जाना इसर इस पायर 5 के और अगर इस लैक्टप की बात करूं आपको आई 5 देखते हैं को मिल जागा 10th generation के साथ आपको 8GB मिल जाती है जो कि आप अपग्रेड कर सकते हो 16GB तक आपको 512GB SSD देखते हो मिल जाती है प्लस आपको 2GB जो है ग्राफिक कार देखते हो मिल जाते है तो बही अगर आपने ऐसा student यूज करना है उसके बाद बही अ offer बही लगती रहती है और भी सरस्थे में देखने को मिल जाता है लेकिन अब भी आफी इसकी offer बहीर नहीं देखने को मिलती है लेकिन मैं try करूंगा इसका link मैं provide कर दूंग आपको description box में देखने को मिल जागा, अगर आपने चाइखो चारण करना है आप चाषब ही कर सकते ह प्रस आपको expandable भी कर सकते हैं प्रस आपको 512GB SHD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार्ड की बातों को नवीडिया G4 MX350 देखने को मलता है जो कि 2GB के साथ आता है प्रेडिन सेस्टेंग की बात करो आपको विंडू 10 दे जाते है बैंटर की बातों को 8 आवर्स का बैंटरी लाग परवाइड कर देता है एट से कम ही करेगा अगर आपने को वान पर ही रखा भी अगर आप एक्सराए कर सकते हो तोड़ा अगर आप एक्सराए कर सकते हो आपको लापताप बहुत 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 अग्रा जाता है एक्पुर आपके लिए अगर यह kaos कहा बीन формrzy और है तो असूस के और से जो लैप्टॉप बताया वह आपके लिए बैस्ट अगर आपका बजर चालिस अजार से भी कम है तो भई लिनोव वो आईडिया पैट सलिम थ्री आई आपके लिए बैस्ट डील हो जकता है आपको 37000 के बजर में मिल जाता है जो कि सच में पैसाफ सोल ल दोस्तों को बेदना दोस्तों के भी दोस्तों को बेदना उनको भी कहतना की चैनल को करते सब्सक्राब वीडियो को करते लाइक इंस्ताग्राम पी कर लेए फॉलो लिंक बगारा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाए रोसको चाहवरू कर ना भी मिला ते नेक्स्तों के साल थैक्यों